नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Platform का देखे जाए तो Bssc inter level का जो है प्रैक्टिस सेट आपका शुरू किया गया है। आज हम देखेंगे इसका सेट नंबर एट। देखिए अभी आपका Platform एडुटेरिया और ज्ञान बिंदु का सेट करवाया जा रहा है। मार्केट में आप देखेंगे तो खान सर का भी सेट आपका Bssc inter level का आ गया है। तो आप कमेंट करेंगे तो हम उसको भी जो है शुरू कर देंगे। लेकिन अभी देखा है तो बहुत सारा सेट स्टार्ट हुआ है, अभी कोई समाप्त नहीं हुआ है तीन किताब का, तो उसको समाप्त कर लें। उसके बाद जो है आगे आप सभी लोग को बहुत सारा सेट करवाने करवाया जाएगा, क्योंकि बहुत सारा सेट रहेगा तभी जितना आप सेट लगाएंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। ठीक है, एक एक क्वेश्चन को देखिएगा। देखिए क्वेश्चन आप पूरा देखेंगे तभी आपको फायदा मिलेगा। ये नहीं कि आप बीस पच्चीस क्वेश्चन देख के छोड़ देंगे, कोई मतलब नहीं होगा, एक परसेंट आपको फायदा नहीं मिलेगा। जितना आप क्वेश्चन देखेंगे उतना ही आप जो है रिवीजन के तौर पे चलेंगे, और जो आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा उसको टिक करके आप उस टॉपिक को क्लियर कर लीजिए। ठीक है, देखिए पहला कि दुनिया के सबसे महंगी करेंसी कौन सी देश की है, बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुवैती दिनार होगा। क्या होगा? कुवैती दिनार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है सही हो जाएगा। अगर हम कुवैती दिनार की बात कर लेते हैं, जो वहाँ का एक रुपया होता है, वहाँ का एक रुपया अगर आप भारत में लेकर के आते हैं तो दो सौ सड़सठ दशमलव तीन छः रुपया हो जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पे आप दो सौ सड़सठ रुपया कमाते हैं, भारत में लेके आएंगे तो बहुत ज़्यादा रुपया हो जाएगा। ठीक है, समझ रहे हैं ना, वहाँ पर वहाँ का एक रुपया और भारत में इतना हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा है कि भारतीय सेना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही कथन कौन सा है उसी को बताइए। देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना ने भारी उद्योग की स्थापना पर बल दिया था, सही है। तीसरा पंचवर्षीय योजना ने औद्योगिकरण की रणनीति के रूप में आयात प्रतिस्थापना प्रतिस्थापन की अवधारणा को प्रारंभ किया। तो आप बोल सकते हैं एक और दो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये आप, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें भारी उद्योग की स्थापना पर बल दिया गया था दूसरे पंचवर्षीय योजना पर। नेक्स्ट है पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर कौन सा, यानी निम्नलिखित कथनों में से कौन सा आपका सही नहीं, यानी कौन हमारा इसमें गलत है। देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ है, यही दोस्तों जो है गलत उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे तिरानवे नहीं होगा, ये आपका वर्ष उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा। क्या होगा? वर्ष उन्नीस सौ बानवे, जो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था। तो प्रभावी पूछा गया है तो तिरानवे सही है, लेकिन यहाँ पे पंद्रह अगस्त आप देखेंगे तो यही गलत हो जाएगा। ठीक है, अधिनियम आपका उन्नीस सौ बानवे बना था, लेकिन प्रभावी के रूप में अगर दिखाए तो चौबीस अप्रैल को, जो कि यहाँ पंद्रह अगस्त लिखा गया, ये हमारा गलत हो जाएगा। बाकी पंचायती राज व्यवस्था यानी पंचायती व्यवस्था भारतीय ग्रामीण जीवन का युगों से एक अभिन्न अंग रहा है, सही है। और यह एक त्रिस्तरीय जैविकीय रूप से जुड़ी संरचना है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जी उसके महत्व को बढ़ाता है, ये सब हमारा सही है। नेक्स्ट है तिलहन की फसल के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सही है। देखिए इसमें आप देखेंगे तो इनका उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में तथा प्रसाधन उद्योग में कच्चे माल के रूप में किया जाता है। और तीसरा आप देखेंगे तिल उत्तरी भाग में यानी उत्तरी भारत में खरीफ को खरीफ की फसल तथा दक्षिणी भारत में रबी की। तो आप बोल सकते हैं दो और तीन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि steel authority of India limited यानी सेल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सेल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं अमरेंदु प्रकाश बने हैं। क्या हो जाएगा? अमरेंदु प्रकाश। ये बिहार के मधुबनी जिले के मूल निवासी है। ठीक है, ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। और देखिए सेल की स्थापना कब हुआ है? तो 24 जनवरी में हुआ है। 24 जनवरी वर्ष 1973 में हुआ है इसकी स्थापना। भारतीय संविधान नागरिकों को कितने प्रकार के मौलिक अधिकार प्रदान करता है? देखिए मौलिक अधिकार कितने प्रकार का प्रदान करता है? तो ये छह प्रकार का प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है सी होगा। किस भारतीय जलप्रपात में राजा, रानी रॉकेट और रोरर नामक चार अलग अलग झरने हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा जोग होगा। क्या होगा? जोग हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो है क्या होगा? तो डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि पूरा पाषाण काल में लोग कहाँ रहते थे? पूरा पाषाण काल में लोग कहाँ पर रहते थे? ये पहाड़ की कंदराओं में रहते थे। ऑप्शन नंबर जो है आठवें का दोस्तों ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। पूरा पाषाण पूरा पाषाण काल भारत में प्रथम स्थान की खोज जो है तेरह मई अठारह ईस्वी में सर रॉबर्ट ब्रूसफुट ने किया था। संसार में सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है। देखिए संसार में आप देखेंगे सबसे बड़ा जो आपका डेल्टा है ये आपका गंगा हो जाएगा। क्या होगा? गंगा होगा। सुंदरवन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ी डेल्टा है, तो ये आप, आप अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है दोस्तों। वीडियो अगर लाइक अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि देखिए आप सभी लोग के लिए ही इतना मेहनत किया जा रहा है कि आपको डेली सेट लेके आ जा रहा है Bssc का। बैडमिंटन का नेट जी जमीन से कितनी ऊंचाई पर रहा है? देखिए आप सभी लोग का कमेंट था कि सर मध्य निषेध एसआई का फॉर्म हमने डाला है उसका सेट करवाइए, तो कौन कौन फॉर्म डाले हैं आप कमेंट कीजिएगा। ठीक है, तो उसके बेस पे जो है आपका प्रैक्टिस सेट उसको शुरू किया जाएगा। सही उत्तर हो जाएगा 1.55 मीटर होगा। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर कौन सा सही है? निम्नलिखित कथनों में से कौन आपका सही है? देखिए भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है, यही दोस्तों हमारा जो है ग्यारह का डी हो जाएगा। संसदीय प्रणाली जो है इसका जनक कौन है, यानी कहाँ से लिया गया है, तो ये आपका ब्रिटेन हो जाएगा। अगला है कि मर्ले डार्लिंग नदी बेसिन निम्न में से किस नदी किस देश में है? जो आपका मर्ले डार्लिंग नदी जो है ये आपका किस देश में है, ये बेसिन जो है, तो ये आपको देखने को मिलता है ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे मेडागास्कर के बारे में, तो ये आपका हिंद महासागर में स्थित है मेडागास्कर। ठीक है, चलिए संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान है?
इसका उत्तर हो जाएगा 350 का ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है क्या होगा, तो सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा। विश्व में सर्वप्रथम विधि संहिता बनाने वाला राजा कौन था? विधि संहिता, तो देखिए ये आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा हम हम्मुराबी। क्या होगा? हम्मुराबी। देखिए हम्मुराबी बेबीलोन का शासक था। कहाँ का था? बेबीलोन का शासक था। निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति लगातार दो कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति पद पर बने रहे थे? राष्ट्रपति पद पर बने रहे थे doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad option number जो है पंद्रह का सी होगा। दोस्तों देखिए Bssc inter level का जो है टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है, डेली सुबह सात बजे सेट चलता है। अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट लगाना है, देखिए सेट लगाएंगे उसके बाद आप वीडियो देखेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा। तो ये रहा व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस। ठीक है, आप इस पर जो है Bssc लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा। बोला सोलह नंबर की गुलाबों की गुलाबों की लड़ाई हुआ था, गुलाबों की लड़ाई जो है हुई थी तो इंग्लैंड में हुआ था। कहाँ पर? इंग्लैंड में हुआ था। ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा। गुलाबों की लड़ाई ने सामंतवाद को धाराशाही कर दिया था, सामंतवाद को धाराशाही कर दिया था, याद रखिएगा। बुकर सम्मान से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन है? प्रथम भारतीय महिला कौन है बताइएगा। तो अरुंधति राय। दोस्तों अरुंधति राय को the God of small thing के लिए जो है बुकर पुरस्कार उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में दिया गया था। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? देखिए डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय अगर आप देखेंगे तो ये आपको जेनेवा में देखने को मिलता है। कहाँ पे? जेनेवा में। ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा। इसका जो स्थापना है वर्ष 1948 ईस्वी में हुआ है, सात अप्रैल को। दिल्ली समझौता के दौरान ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? देखिए ब्रिटिश भारत का वायसराय अगर आप देखेंगे तो इसका सही उत्तर होगा लॉर्ड इरविन होगा। दोस्तों लॉर्ड इरविन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है उन्नीस का हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। रूस का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? देखिए रूस का मैनचेस्टर अगर आप देखेंगे तो यह हम कहते हैं इवानो यानी इवानोवो को कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो है बीस का डी हमारा हो जाएगा। जापान का मैनचेस्टर किसको कहते हैं? तो यह हम कहते हैं दोस्तों ओसाका को कहते हैं। किसको? ओसाका को। मानचित्र में नीले रंग का प्रयोग किसके आ, किसके प्रदर्शन में होता है? तो ये किसके प्रदर्शन में होता है? तो ये आपका नदी हो जाएगा। क्या होगा? नदी। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे सी याद रखिएगा। आते हैं ट्वेंटी टू नंबर पे, बोल रहा है निम्नलिखित अभिलेखों में से किसके यानी किसमें कालिदास का नाम मिलता है? तो कालिदास का अगर आप नाम देखेंगे तो ये आपको एहोल अभिलेख में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है बाईस का डी होगा। एहोल अभिलेख वातापी यानी बादामी में अवस्थित है।
वाकर कप का संबंध जो है किस खेल से है? दोस्तों वाकर कप आपको गोल्फ से संबंधित हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है तेईस का क्या होगा? तो ए सही उत्तर हो जाएगा। देखिए हॉकी से संबंधित आपका आगा खां कप हो जाएगा, महाराजा रणजीत सिंह कप हो जाएगा, ये सब आपका देखिए हॉकी से है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। अगर आप फुटबॉल से अगर आप देखेंगे तो डुरंड कप होगा, रोवर्स कप हो जाएगा, ये सब हमारा जो है फुटबॉल से है। चलिए आगे देख लेते हैं। मैं एक समाजवादी मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है। यह वक्तव्य जो है संबंधित है किससे? तो ये आपका जवाहरलाल नेहरू से है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत में बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या है? भारत में बेरोजगारी का प्रमुख कारण पूछ रहा है तो आप देखेंगे जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हो जाएगा। क्या होगा? जनसंख्या में तीव्र वृद्धि, ऑप्शन नंबर बी। भारत में संरचनात्मक बेरोजगारी सबसे अधिक है। चलिए नेक्स्ट हमारा है कि सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था किसने लागू किया है? तो ये किसके द्वारा लागू किया गया है? तो मोहम्मद बिन तुगलक होगा। क्या होगा? Muhammad bin Tughlaq, option number D हो जाएगा। मोहम्मद बिन तुगलक सबसे अधिक क्षेत्रफल पर शासन करने वाला सुल्तान था सल्तनत काल में। बाजार नियंत्रण नीति पहली बार किसने अपनाई है? वेरी इंपॉर्टेंट, और आंसर आपका हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। क्या होगा? अलाउद्दीन खिलजी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जो है टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है? देखिए टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है तो ये आपको हो जाएगा नीलगिरी पहाड़ियाँ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा। बात करेंगे नीलगिरी पहाड़ी है कहाँ पर, तो ये आपको तमिलनाडु में देखने को मिलता है। कहाँ पे? तमिलनाडु में। टोडा जनजाति का मुख्य व्यवसाय क्या है? तो पशुपालन है। हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग किसके शासनकाल में हुआ था? तो किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये आपका अकबर हो जाएगा। दोस्तों अकबर हो जाएगा। अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना किया था और अकबर के समय में ही महाभारत का अनुवाद जो है रजमनामा नाम से किया गया था। तो ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग जो है कृषि पर आश्रित है? देखिए कृषि पर आश्रित पूछ रहा है तो आप देखेंगे तो सतहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है तीस का हमारा बी सही उत्तर होगा। निम्न में से किस एक्ट के द्वारा भारत के वायसराय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है प्रदान किया गया है? इसका सही उत्तर होगा इंडियन काउंसिल एक्ट सत्रह सौ सॉरी अठारह सौ इकसठ होगा। ऑप्शन नंबर जो है इकतीस का बी सही हो जाएगा। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का चार्टर पर किसने प्रदान किया है? चार्टर किसके द्वारा जो है प्रदान किया गया है? महारानी एलिजाबेथ प्रथम। महारानी एलिजाबेथ प्रथम होगा। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा। शुरुआती में ईस्ट इंडिया कंपनी के 217 साझेदार था।
म्यांमार कब आज़ाद हुआ है? देखिए म्यांमार की अगर हम बात करते हैं तो यह आपका 4 जनवरी वर्ष 1948 में आज़ाद हुआ है। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा, आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला कि भारत वर्ष में लॉर्ड कार्नेवालिस ने कौन सी प्रथा जो है प्रारंभ किया है? तो लॉर्ड कार्नेवालिस की अगर हम बात करते हैं तो स्थायी बंदोबस्त हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। स्थायी बंदोबस्त में भूमि, भूमि का मालिक जो है जमींदार को बनाया गया था। स्थायी बंदोबस्त का जनक कौन था? सर जॉन शोर था। ठीक है, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? देखिए बंगाल का पूछ रहा है तो इसको आप अच्छे से याद रखिएगा, आपका वारेन हेस्टिंग। क्या हो जाएगा? वारेन हेस्टिंग हो जाएगा। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिन था, लॉर्ड कैनिन था। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड विलियम बैटिंग था। सती प्रथा किसके अंतर्गत समाप्त किया गया था? तो किसके अंतर्गत समाप्त किया गया था? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा बंगाल अधिनियम। बंगाल अधिनियम हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपका देखा जाए तो सत्रह, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मई 2023 में इसरो द्वारा कौन सा नाविक उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च कर जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में स्थापित किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा N V S zero one, option number B होगा। निम्न में से कौन संविधानेतर संस्था है? इनमें से कौन हमारा जो है संविधानेतर संस्था है? तो यह आपका नीति आयोग होगा दोस्तों, नीति आयोग हुआ। देखिए 1 जनवरी 2015 से वर्तमान केंद्र सरकार ने योजना आयोग की जगह जो है नीति आयोग की स्थापना की है, तो ये आपको जरूरी याद रखना है। और इसका अध्यक्ष कौन होता है नीति आयोग का? तो प्रधानमंत्री होते हैं। विपिन चंद्र पाल अपने राजनीतिक जीवन के प्रारंभ में निम्नलिखित में से क्या थे? तो इनमें से क्या थे बताइएगा। ये आपके उदारवादी थे दोस्तों, ये आपके उदारवादी थे, ऑप्शन नंबर ए होगा। सितंबर 2023 में किस भारतीय को पैंसठवां रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आर रवि कन्नन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। पंचानवे अकादमी पुरस्कार में किस भारतीय फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार 2023 जीता है? इसका उत्तर हो जाएगा the elephant whispers हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है 41 का सी होगा। आगे है कि इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने किया है? देखिए इंडियन एसोसिएशन की बात करते हैं तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा किया गया है, ऑप्शन नंबर जो है डी सही उत्तर हो जाएगा। इसकी स्थापना एस एन बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर के अठारह सौ छिहत्तर में कलकत्ता में किया था। ठीक है, निम्नलिखित देशों की मुद्राओं के संदर्भ में गलत विकल्प को चुन करके बताइए। गलत हमारा कौन सा है? तो ग्रेट ब्रिटेन यूरो है ना, ऑप्शन नंबर जो है तिरालीस का सी सही हो जाएगा। यूरो वर्तमान में बीस देशों का मुद्रा है। अगला है कि जून 2023 को भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में भारतीय फुटबॉल टीम ने किस देश को हराकर कि intercontinental intercontinental football cup tournament जीता है? चौवालीस का उत्तर हो जाएगा लेबनान होगा। क्या होगा? लेबनान, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला है कि एतमाद उद्दौला का मकबरा किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा जहांगीर से। क्या होगा? जहांगीर जो है इसका सही उत्तर होगा। अगला है to a hunger free world पुस्तक के लेखक कौन है? To a hunger free world पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा M S Swaminathan. M S Swaminathan होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हमारा बोला है कि भारत के महान ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पाटलिपुत्र होगा। दोस्तों पाटलिपुत्र जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आर्यभट्ट का जन्म जो है चार सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ है। हिटलर के किस देश पर आक्रमण के परिणाम स्वरूप द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पोलैंड होगा। क्या होगा? पोलैंड, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगस्त 2023 में लावारिस जमा, लावारिस जमा का पता लगाने के लिए उदकल पोर्टल है ना, उद, उद्गम पोर्टल को किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया है? उनचास का देखिए बताइए क्या होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई होगा। 23 अगस्त 2023 को किस भारतीय खिलाड़ी को भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय आइकॉन नियुक्त किया गया है? तो निर्वाचन आयोग आपसे पूछा जाए तो आप मानेगा सचिन तेंदुलकर। क्या होगा? ऑप्शन नंबर जो है ए। ये सब करंट अफेयर का प्रश्न है। तो अगला है कि शक्ति का विमीय सूत्र क्या है? शक्ति का विमीय सूत्र आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एम एल स्क्वायर। बॉयल के नियम का सूत्र क्या है? बॉयल के नियम का सूत्र क्या है? तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। 60 मिलीग्राम प्रति लीटर से कम सांद्रता वाले डैश युक्त पानी को आमतौर पर सौम्य माना जाता है। आमतौर पर सौम्य मानते हैं तो इसका उत्तर होगा कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। सरल लोलक की प्रभावी लंबाई के मापन में प्रतिशत त्रुटि दो परसेंट तथा आवर्तकाल के मापन में प्रतिशत त्रुटि एक परसेंट है, तो जी के मापन में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि कितना होगा?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चौवन का चार प्रतिशत होगा। कितना होगा? चार परसेंट। चुंबकीय अनुवाद पर आधारित है, चुंबकीय अनुवाद सॉरी अनुनाद पर आधारित है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एम आर आई स्कैनिंग होगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। नेक्स्ट है कि अभिकेंद्र बल सदैव कार्य करता है, अभिकेंद्र बल जो है सदैव कार्य करता है, इसका उत्तर होगा केंद्र की ओर त्रिज्या के अनु, अनुदिश होगा। ऑप्शन नंबर जो है छप्पन का ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि सही कथन छांटिए, इसमें से आपका सही कथन कौन सा है उसी को आपको बताना है। देखिए संतावन अगर आप देखेंगे तो चाल में केवल परिणाम व वेग में परिणाम एवं दिशा में दोनों होते हैं, तो आंसर हमारा जो है संतावन का दोस्तों क्या होगा, तो बी सही उत्तर हो जाएगा। चाल एक अदिश राशि है परंतु वेग एक सदिश राशि है। यदि प्रक्षेप के वेग को दुगना कर दिया जाए तो इसका अधिकतम परास क्या होगा? इसका अधिकतम परास अगर आप देखेंगे तो चार गुना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस बीमारी के लिए ट्राईवैलेंट के स्थान पर बाईवैलेंट ORP देने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पोलियो होगा। क्या होगा? पोलियो। पोलियो पॉली मिलाइट वायरस से होने वाला रोग है। ठीक है, परमाणु के, एक सेकंड ऊपर करते हैं, मतलब कि परमाणु के उप, उपकोषों के भरने का क्रम नियंत्रित होता है किसके द्वारा? तो ये किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो अपबाहु के सिद्धांत के द्वारा नियंत्रित होता है। ऑप्शन नंबर ए होगा। क्षैतिज वृत्त के नियत चा, नियत चाल से गतिशील वस्तु के लिए नियत है। तो दोस्तों इसका उत्तर याद रखिएगा गतिज ऊर्जा होगा। क्या होगा? गतिज ऊर्जा, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है, यानी गलत हमारा कौन सा है उसी को बताना है। अगर आप गलत की बात कर लेते हैं, ओजोन ऑक्सीजन के दो परमाणुओं द्वारा जो है बना एक अणु है, तो ऑप्शन नंबर जो है बासठ का ए हो जाएगा। ओजोन गैस ऑक्सीजन के तीन परमाणु यानी ओ थ्री से मिलकर बनी होती है। अगला कि सी एच थ्री ओ एच किसका रासायनिक सूत्र होता है? किसका रासायनिक सूत्र होता है? तो मैथिल अल्कोहल हो जाएगा, मैथिल अल्कोहल होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। ऑक्जेलिक अम्ल यानी H two C two O four में कार्बन की संयोजकता है, कार्बन की संयोजकता है, तो ये आपका तीन हो जाएगा। क्या होगा? तीन। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गुर्दे में उत्पन्न मूत्र डैश से होकर मूत्राशय में पहुंचता है जहां इसे संचित किया जाता है, जहां इसे संचित किया जाता है तो मूत्रवाहिनी में। दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है ए होगा। मूत्र का पीला रंग जो है यूरोक्रोम नामक वर्णक के कारण ही होता है। ठीक है, और इसका जो है पीएच मान कितना होता है तो छः होता है। मूत्र में पंचानवे परसेंट जल होता है और 2.6% यूरिया पाया जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं किस तत्व को रासायनिक विज्ञान यानी रसायन विज्ञान में आवारा तत्वों की संज्ञा जो है दिया गया है, आवारा तत्व, तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन। क्या होगा? हाइड्रोजन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। किसी तत्व का परमाणु भार बराबर होता है, किस तत्व का परमाणु भार जो है बराबर होता है तो तुल्यांक भार गुणे संयोजकता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सड़सठ का सी होगा। अवरक्त स्पेक्ट्रम स्थित है, अवरक्त स्पेक्ट्रम जो है स्थित है, उत्तर हो जाएगा सूक्ष्म तरंग तथा दृश्य क्षेत्र के बीच, ऑप्शन नंबर जो है अड़सठ का दोस्तों ए हो जाएगा। मनुष्य की साधारण श्वसन दर कितनी होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पंद्रह से अठारह बार प्रति मिनट हो जाएगा, उनहत्तर का जो है ऑप्शन नंबर ए होगा। एक स्वस्थ मनुष्य का जो बहत्तर बार एक मिनट में धड़कता है, ठीक है, याद रखिएगा धड़कन जो होता है। आगे हमारा क्वेश्चन है कि वृद्धि हार्मोन का स्राव किसके द्वारा होता है? तो ये किसके द्वारा होता है? तो पिट्यूटरी है ना, ऑप्शन नंबर जो है क्या हो जाएगा तो बी सही उत्तर हो जाएगा। इसी को हम मास्टर ग्रंथि के रूप में भी हम जानते हैं। पिट्यूटरी ग्रंथि में अनेक हार्मोन का हार्मोन का स्राव होता है, स्रावण होता है। सही सुमेलित युग्म का चयन कीजिए, कौन हमारा इसमें सही है? तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है जलवायु परिवर्तन, यही हमारा जो है सही उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, लैंगरहैंस के द्वीप को इंसुलिन का स्राव करते हैं, द्वीप स्थित होते हैं। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा अग्न्याशय होगा, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एड्रीनेलिन। क्या होगा? एड्रीनेलिन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिनों के भीतर जो है लगाना चाहिए? उत्तर हो जाएगा छह महीना, ऑप्शन नंबर ए। सर्वाधिक क्रियाशील हैलोजन कौन सा है? सर्वाधिक क्रियाशील हैलोजन की बात करते हैं तो ये आपका फ्लोरीन होगा। क्या होगा? फ्लोरीन। दोस्तों सेट हमारा यहीं पर समाप्त हो जाता है। इसके बाद देखेंगे तो आपका मैथ है, रीजनिंग है, ये सब आराम से आप जो है ग्रुप में ज्वाइन होकर बना सकते हैं। इसमें आप सॉल्यूशन भी देखेंगे तो बहुत ही बेहतर तरीके से सॉल्यूशन दिया गया है, आराम से आप सेट लगाने के बाद सॉल्यूशन देख सकते हैं, आंसर देख सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।